नमस्कार, राइज न्यूज़ में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर राजनीतिक बिसात बिछ चुकी है। arise news अपने दर्शकों को ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहा है, जिसमें भावी प्रत्याशियों से साक्षात्कार के साथ ही जनता से उनके बारे में राय ली जा रही है। इसी बीच आज arise news live की टीम पहुँची गोपालगंज की मांझा पूर्वी पंचायत, जहाँ से अब्दुल अहद भावी सरपंच प्रत्याशी हैं। अब्दुल अहद क्षेत्र के बड़े समाज सेवी हैं। अब्दुल अहद कहते हैं कि अगर मांझा पूर्वी पंचायत के लोगों ने उन्हें आशीर्वाद दिया तो वो पंचायत के झगड़े पंचायत में ही निपटाने पर जोर देंगे।
बिहार त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के पंचायत चुनाव को लेकर के अलग अलग पंचायतों का सियासी मिजाज मैं जानने की कोशिश कर रहा हूँ और हमारे साथ नौजवान चेहरा पंचायत माझा पूर्वी से ग्राम कचहरी से सरपंच के उम्मीदवार अब्दुल अहद जी हैं, जिनसे हम लोग मिलने के लिए इनके निवास स्थान तक आए। और आज हमारी arise news live media ने जो सर्वेक्षण किया, उस सर्वेक्षण रिपोर्ट के आधार पर यहाँ तक आने का मौका मिला। सबसे पहले तो अब्दुल अहद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है arise news live में। धन्यवाद। आप पंचायत के चुनाव में जो एंट्री कर रहे हैं, सरपंच पद पर ही क्यों आप प्रयासरत हैं?
जी। सरपंच पे आने का मतलब ये है कि जो आम गरीब जनता लोग हैं, है ना, उसके साथ अन्याय हो रहा था। आ, इसका जो बहुत सारा मामला है इस पंचायत स्तर पे हो जाना चाहिए था ग्राम कचहरी के द्वारा, उसको जो है यहाँ पे न करके वो थाना और कचहरी तक ये मामला चला जा रहा था, है ना। तो मुझे देखने के बाद ये लगा कि कोई नया आना चाहिए। लास्ट में ये हुआ कि मैं ही खुद क्यों ना इसके लिए आगे आऊँ, तो मैं आया यहाँ पे। लोगों का भी रुझान था कि आपको आना चाहिए। और मैं जब से यहाँ पे आँख खोला अपने माता पिता के पास, तो मेरा परिवार जो है एक शिक्षित पढ़ा लिखा परिवार है, है ना। हमारे दादाजी भी डीएवी में उन्नीस सौ सैंतालीस से वो रहे हैं, है ना।
अच्छा अच्छा
और हमारे फादर भी M M Urdu high school के, है ना, जाने माने टीचर में हिस्ट्री और इंग्लिश के रहे हैं, है ना।
अच्छा अच्छा जी।
नाइन्टी फोर तक वो रहे हैं। तो एक एजुकेटेड फैमिली रहा है, है ना। तो इसलिए मैं इसमें आया ताकि जनता के लिए कुछ काम कर सकूं और न्याय दिला सकूं।
तो सरपंच पद पर चुनाव में जीत अगर हासिल होती है, जनता आपको इस पद पर सुशोभित करती है, तो आपका क्या प्रयास रहेगा कि ग्राम कचहरी में इस काम को किस ढंग से करेंगे?
यहाँ पे अगर जनता मुझे मौका देती है, है ना, तो मैं कोशिश करूँगा कि उनके, मैं अगर जीत के आता हूँ तो उनके म्यार पे मैं खरा उतरूँ। दूसरी बात यह है कि उनको न्याय दिलाने की कोशिश करूँ, है ना।
और ज़्यादा हमारा फोकस रहेगा कि लोगों का जो मामला है है ना, ग्राम कचहरी लेवल पे जो है इनका कंप्रोमाइज़ हो जाए, ये बात जो है आगे तक न जाए। और ग्राम कचहरी का एक समझिए कि इस तरह से है कि आदमी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से भी लड़ के आता है तो बाद में ऐसा भी हुआ है कि ग्राम कचहरी के लेवल तक ही जो है इसको बहुत आसानी से जो सुलझाया जा सकता है है ना। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद जो है है ना, मैं आया और जनता पे इसको छोड़ूँगा। जनता हो सकती है शायद मुझे ये मौका दे, है ना, लेकिन अपार समर्थन जनता का यहाँ मुझे मिल रहा है।
पंचायत की जो सम्मानित जनता है उससे इस बार के चुनाव को लेकर के क्या अपील करेंगे?
यहाँ पे जो लोग हैं, बुद्धिजीवी हैं, बच्चे हैं और नौजवान तबके के जो ख़ास करके एजुकेटेड लोग हैं, मैं यही कहूँगा कि सच्चा और अच्छा चुने और अपने पंचायत को जो है एक सुंदर दिशा देने की कोशिश करें, है ना, ताकि आपके पंचायत का एक अच्छा जो है मैसेज जाए, है ना। तो अगर मैं यही कोशिश करूँगा और लोगों से भी ये अपील कर रहा हूँ, है ना, जिसके लिए मैं आया हूँ, है ना, लोग जो है इस पे सोचेंगे, विचार करेंगे, है ना। अभी तक तो लग रहा है कि लोग जो है मुझे आशीर्वाद दे रहे हैं, बूढ़े भी आशीर्वाद दे रहे हैं, है ना, और नौजवान तबका जो है ख़ास करके एजुकेटेड जो लोग हैं वो लोग जो है साथ में है, है ना। तो मैं उनसे अपील करूँगा कि वो जो है है ना, मुझे एक मौका दें, है ना, जिस तरह से अपना प्यार दे रहे हैं क्षेत्र में घूमने घूमते समय, है ना, तो वो अपना प्यार बनाए रखें, आशीर्वाद दें, मेरी यही अपील है।
आपके पूर्वजों का जो कंट्रीब्यूशन है एजुकेशन के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, समाज सेवा के क्षेत्र में, उसका भी कहीं ना कहीं एक प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव चुनाव के परिणाम पर मिल सकता है क्या?
ऐसा तो कुछ नहीं है, लेकिन हाँ, फैमिली जो है एजुकेटेड फैमिली है तो इसका तो प्रभाव होगा। एक साफ़ सुथरा लोग के तौर पे जाने जाते हैं तो ये हो सकता है। लेकिन जब वो लोग रहे तो अच्छे टीचर के रूप में रहे, अच्छे लोग में जाने गए, है ना, और उनके सामने बहुत सारे मामलात भी आए तो उन लोगों ने बहुत आसानी से लोगों का जो है उसका समाधान किया, तो इसका भी है। हाँ जी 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 जी।
इसका भी मतलब जो है इम्पैक्ट रहेगा। जी, चलते चलते एक सीधा सवाल आपसे, अंतिम सवाल कि ग्राम कचहरी में जो न्याय मित्र हैं, जो आपके गवर्नमेंट एडवोकेट हैं, सरकारी वकील हैं, उनको इसलिए बहाल किया गया है कि सरपंच को कानूनी पक्ष सही ढंग से वो समझा सके। ग्राम कचहरी के संचालन में प्रत्येक शनिवार को यहाँ ग्राम कचहरी दरबार लगता है कि नहीं लगता है?
यहाँ तो अभी मुझे ये लगता है कि महीने दो महीने में कभी कभार लगता है, है ना, और मुझे ख़ुद पता नहीं है कि गवर्नमेंट के तरफ से या यहाँ पे जो अभी है कौन है ये पता नहीं है। बस ये है कि अपने यहाँ के जो सरपंच है मैं उनको पहचानता हूँ और वो भी जो है एक तरह से गोपालगंज कहीं ना कहीं जुड़े हुए ताईदी वगैरह में हाँ जी जी जुड़े जी जी जुड़े हुए हैं।
तो ताईदी वगैरह का भी काम करते हैं जिससे कि लोग बतला रहे हैं।
तो उनको इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से टेकअप करना चाहिए था, जो शायद मेरे हिसाब से नहीं हो सका।
मांझा पूर्वी पंचायत के भावी सरपंच प्रत्याशी अब्दुल अहद जनता से क्या कुछ कह रहे हैं? जी।
मैं अपने ख़ास करके पूर्वी पंचायत के जो जनता है और इस राज्य के और इस देश के हैं, पहले तो है कोरोना वैक्सीन का जो है आप इंजेक्शन लें, अपने को स्वस्थ रखें और सेफ़ रखें। दूसरी बात यह है कि जो सावन का महीना चल रहा है, इसमें जो है पूजा भी करें और शांतिपूर्वक जो है अपने इस इस सावन को जो है इंजॉय करें। और दूसरी चीज़ ये है कि ये पंद्रह अगस्त जो हमारे बीच एक सेलिब्रेट का मौका, सेलिब्रेट का एक मौका है जश्न मनाने का, इससे सारे बुद्धिजीवी और नौजवान और जितने लोग हैं इसको अच्छे तरीके से मनाएं और शांतिपूर्वक इस चीज़ को मनाएं, है ना, आपस में भाईचारगी, ताकि एक संदेश जाए इस कोरोना, लेकिन कोरोना का जो गाइडलाइन है उसका पालन भी करें। और फिर एक बार अपील करूंगा कि वैक्सीनेशन ज़रूर लें ताकि खुद स्वस्थ रहें, अपने परिवार को रखें और लोगों को रखें। ये यहाँ के जनता से और इस राज्य के और इस देश के लोगों से ये मेरा अपील है।
बहुत।